नमस्कार दोस्तों, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पे, जहां पे आपको हर तरह की टीचर recruitment की खबर दी जाती है। अगर आप नए हो then please do subscribe this channel and press the Chhotu bell icon for the latest update. तो चलिए, एक और नई केंद्रीय विद्यालय से recruitment आ चुकी है। अगर आप इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो तो बस आपको सिर्फ एक ही काम करना है, इस वीडियो को फुल देख लेना है ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे कैच आउट ना हो जाए, मिस आउट ना हो जाए। तो चलिए, सबसे पहले हमेशा की तरह आपको आना है अनाउंसमेंट सेक्शन में और व्यू ऑल पे क्लिक कर लेना है एंड then थोड़ी सी वेट करना आप। उसके बाद देखो, सबसे पहले में जो है देख लो यहाँ से, यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म देख सकते हो जिसे आपको भरना है। क्लियर हो गई बातें। ये डिटेल एडवर्टीजमेंट है, उसे देख लेते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए इन्होंने क्या कहा। देखो एक्चुअली ये क्या है ना, देखो ये एक लिंक है और ये होगा आपका गूगल डॉक का डेफिनेटली। तो ये गूगल डॉक का जो फॉर्म है आपको भर लेना है, जो जो भी बातें इसमें मांगी गई है आप भर लेना। देखो मेरी हैंडराइटिंग बहुत ही गंदी है, आप जो मैं बोल रहा हूँ उसे समझना। आप आपको क्या करना है, इस फॉर्म को ऑनलाइन भर लेना है और जो भी चीज़ें रिक्वायर होगी वो देख लेना आप। अब देखो इसकी पीडीएफ और जो लिंक होगी ऑफिशियल चैनल की, यानी कि इस वेबसाइट की लिंक आपको हमारे Telegram channel पे मिल जाएगा। तो अगर आप टेलीग्राम पे अभी तक नहीं जुड़े हो तो प्लीज़ जाके जुड़ जाओ, क्योंकि वहाँ पे अभी तक 1200 स्टूडेंट ग्रुप को ज्वाइन कर चुके हैं। एक्चुअली 1175 समथिंग हुआ है। तो आप जाके ज्वाइन कर लो ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन आपसे छूटे ना। कोई भी अगर आपका डाउट रह जाता हो then mail कर सकते हो आप मुझे your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर, या फिर अगर आप Instagram पे हो तो आइए Instagram पे गपशप की जाए at the rate I Mithun Singh पे आप मुझे बात कर सकते हो। वहाँ पे जो भी आपका डाउट हो आप मुझसे पूछ सकते हो। तो चलिए अब बढ़ते हैं डिटेल एडवर्टीजमेंट की ओर और, इसे देखने की कोशिश करेंगे कि क्या बातें आपसे पूछी गई है। तो देखिए, मैंने पिछले दिन आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था, आपको पहले मैं वो क्लियर कर लूँ, उसके बाद आगे की बात हम लोग करेंगे। मैंने पिछले दिन आप लोगों से पूछा कि अनसुटेबल बॉय के राइटर कौन है, तो सबसे पहले जिनका आंसर आया है वो है आकांक्षा कुमारी। तो आकांक्षा कुमारी जी को टोकरी भर के बधाई, आसमान भर के बधाई, ताकि आप इसी तरह अपने जीवन में आगे बढ़ते रहें। जो भी चीज़ आप जीवन में चाहते हो अचीव करना वो आप अचीव कर लो। तो चलिए अब यहाँ से देख लो, इंटरव्यू की जो डेट है तो सबसे पहले वो जान लो, 27 मार्च 2021 को है। और आज का क्वेश्चन ऑफ द डे आपके सामने ये रहा, आपको यहाँ से दिखाई पड़ रहा होगा। आपको बताना है पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ, बैटल ऑफ फर्स्ट पानीपत का जो युद्ध हुआ था आपको बताना है फर्स्ट। जी हाँ, प्रथम, यानी कि मैं फिर से लिख देता हूँ यहाँ पे, हिंदी राइटिंग मेरी ठीक है, थोड़ी सी मैं यहाँ पे इतरा लेता हूँ। आपको बताना है कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था। मैं चाहूँगा सारे लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, और अगर कुछ नहीं हो तो कम से कम जो भी लिखना चाहते हो आप, thanks लिखना चाहते हो या फिर कुछ सुधार के लिए सुझाव देना चाहते हो, स्वागत है आपका कमेंट बॉक्स में। सारे कमेंट मैं पढ़ता हूँ।
अब देखो PGT, TGT, PRT, PRT music teacher, game coaches की recruitment आई हुई है, नर्स की recruitment आई हुई है और कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की भी recruitment आई हुई है। अब देख लेते हैं पीजीटी के लिए। देखो यहाँ पे इन्होंने CTET को नहीं मांगा है, बीएड प्लस कोई भी मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए कंसर्निंग सब्जेक्ट में। अगर इंग्लिश है तो इंग्लिश में आपने पीजी कर रखा है तो आप एलिजिबल हो जाओगे। सेम बातें टीजीटी में है, लेकिन यहाँ पे बैचलर्स मांगा गया है। और याद रखना CTET अगर आपका नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे देख लो एक वर्ड प्रायोरिटी, यानी कि अगर सपोज कर लो कि आपका इंटरव्यू में टेन नंबर आया और मेरा टेन नंबर आया, अगर आपने CTET पास कर रखा है तो आपको वो ले लेंगे और मुझे बोलेंगे गेट आउट, बोलेंगे नहीं लेकिन मैं हो जाऊंगा। आगे देख लो अब पीआरटी के लिए इन्होंने बात रखा है कि देखो CTET प्रायोरिटी, यानी कि फिर से यही बात कि ये तो खुश हो जाएगा CTET वाला और ये जो जिसका CTET नहीं है वह हो जाएगा दुखी। आगे बढ़ते हैं म्यूजिक टीचर के लिए। देखो प्लस टू के बाद अगर आपने कोई भी बैचलर्स डिग्री म्यूजिक में ली है तो आप माने जाओगे, कंसीडर किए जाओगे। गेम कोचेज के लिए अगर आपने अपने स्टेट को या फिर एक स्पेशल कोई फील्ड में जो है इंस्टीट्यूट से डिग्री या डिप्लोमा लिया है तो आप कोच बन सकते हो। नर्स के लिए भी सही चीज़ें हैं, नर्सिंग में आपका डिग्री होनी चाहिए। आगे देख लो, यहाँ से देखो दो तीन बातें जो भी चीज़ें हैं वो देख लो आप। लास्ट डेट जो है दोस्तों वो है सत्ताईस को इंटरव्यू होगा, बट चौबीस तक आपका एप्लीकेशन फॉर्म चला जाना चाहिए। अब यहाँ पे देखो एक्चुअली क्या है ना, मैं क्लियर करके देख बता देता हूँ आपको। नौ तीन से इक्कीस तक आपको क्या करना है, अपना इंटरव्यू जो है ये सारे फॉर्म को भर लेना है, ठीक है ना। और फॉर्म की जो मैंने आपको वेबसाइट बताई थी वहाँ से आपको भर लेना है। अब देखो कोई भी अगर आपका डाउट रह जाता है और ये वैकेंसी कहाँ से आई है वो देख लेते हैं। ये आई है केंद्रीय विद्यालय हरदा से। जी हाँ, मध्य प्रदेश से ये recruitment आई हुई है। जो लोग मध्य प्रदेश से थे कमेंट करके आप बताओ, thank you बोलो। बहुत बार से आप लोग परेशान कर रहे थे कि, कि मध्य प्रदेश की recruitment आप नहीं बताते हो, तो चलिए it's your time to pay me something, pay करना है बस एक ग्रेटिट्यूड के साथ। तो चलिए अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। Thank you so much for your love and support. Keep loving, keep supporting and keep growing. Thank you so much.